दोस्तों, बिहार में नई सरकार बनी है, नई सरकार में नए मंत्री भी बन गए हैं। तो चलिए देख लीजिए किस विभाग के कौन मंत्री बने हैं और कौन-कौन सी विभाग से बम्पर पदों पर भर्ती होगी, किस-किस विभाग से बम्पर पदों पर भर्ती आ रही है, इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले आप फटाफट official list देख लीजिए। साथ ही आप लोगों को सीएम नीतीश कुमार जी का लाइव वीडियो भी दिखाएंगे। भर्ती को लेकर सीएम नीतीश कुमार जी की ओर से क्या कुछ कहा गया है तो ये भी आप लोगों को दिखाएंगे। सबसे पहले यहाँ से official list आप सबसे पहले देख लीजिए और साथ ही आप लोगों को ये भी बताएंगे कि आपके क्षेत्र से कौन-कौन से यहाँ पर मंत्री बने हैं। विधानसभा क्षेत्र वाइज आप लोगों को बताएंगे, आगे एक और लिस्ट दिखाएंगे। यहाँ पर आप देखिएगा मंत्री का नाम है, विभाग का नाम है, तो यहाँ से आपको ये नहीं पता चलेगा कि आपके क्षेत्र से कौन मंत्री बने हैं। तो आगे एक और लिस्ट है, पिक्चर के साथ दिखाएंगे तो आपको ये भी पता चल जाएगा कि आपके विधानसभा क्षेत्र से कितने मंत्री बने हैं, कौन-कौन बने हैं। तो यहाँ पर देखिएगा पहले नंबर पर तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी का नाम है और नीतीश कुमार जी इस बार टोटल पाँच विभाग अपने पास रखे हैं। और इसमें देखिएगा दोस्तों सबसे मेन जो माना जाता है पुलिस ही माना जाता है। तो नीतीश कुमार जी इस बार फिर से अपने पास गृह विभाग यानी पुलिस से संबंधित, पुलिस जो है गृह विभाग के अंतर्गत ही है, गृह विभाग अपने पास रखे हैं। दूसरा यहाँ पर सामान्य प्रशासन विभाग है, तो सामान्य प्रशासन विभाग भी दोस्तों पावर के मामले में बहुत पावरफुल है। सामान्य प्रशासन विभाग का ही काम होता है ट्रांसफर, पोस्टिंग ये सब करना, भर्ती से संबंधित कुछ भी अगर निर्णय लेना रहे, चाहे नियमावली बनाना रहे, ये सब निर्णय सामान्य प्रशासन विभाग की ओर से लिया जाता है। तो नीतीश कुमार जी के पास यहाँ पर आप देख सकते हैं सामान्य प्रशासन विभाग हो गया, दूसरा गृह विभाग, तीसरा मंत्रिमंडल सचिवालय और चौथा यहाँ पर निगरानी है। तो विजिलेंस डिपार्टमेंट भी अपने पास ही रखे हैं। और पांचवा निर्वाचन से संबंधित, और अगर किसी को कोई विभाग आवंटित नहीं होता है तो उस कंडीशन में सीएम नीतीश कुमार जी के पास ये विभाग रहेंगे। तो टोटल पांच विभाग हो गया। अब आप लोग तेजस्वी यादव से रिलेटेड देखना चाह रहे होंगे कि उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी को कौन-कौन से विभाग मिले हैं। तो टोटल चार विभाग है यहाँ पर। पहला देखिएगा तो स्वास्थ्य विभाग हो गया, दूसरा पथ निर्माण विभाग, तीसरा नगर विकास एवं आवास विभाग, चौथा ग्रामीण कार्य। तो यहाँ पर स्वास्थ्य विभाग अपने पास रखे, दूसरा यहाँ पर पथ निर्माण यानी रोड से संबंधित काम करना और नगर विकास करना, चौथा यहाँ पर ग्रामीण क्षेत्र में कार्य करना। तो ये चार भी दोस्तों काम के मामले में बहुत ही अच्छा विभाग है और इसी क्षेत्र में सबसे अधिक काम करना पड़ता है। और एक हो गया शिक्षा, तो शिक्षा के बारे में भी आप लोगों को बताने वाले हैं और जिसको दिया गया है आप लोग ये भी जानना चाह रहे होंगे कितने पढ़े लिखे हैं, तो ये भी आप लोगों को बताने वाले हैं। तीसरा यहाँ पर देखिएगा विजय कुमार चौधरी जी, तो जदयू से है, वित्त विभाग फाइनेंस डिपार्टमेंट अपने पास रखें। इसके बाद वाणिज्य कर, संसदीय कार्य हो गया। और चौथे नंबर पर श्री विजेंद्र प्रसाद यादव जी, तो ऊर्जा विभाग है, पहले से भी ऊर्जा मंत्री थे और फिर से है। इसके बाद साथ में एक और योजना एवं विकास विभाग। पांचवा नंबर पर देखिएगा तो श्री आलोक कुमार मेहता, तो आलोक कुमार मेहता राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग और श्री तेज प्रताप यादव यहाँ पर हो गया पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग। इसके बाद है मोहम्मद अफाक आलम, पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग।
यहाँ से आप लोग देख लीजिए सभी का नाम। और इसके बाद ये तो एग्जाम में भी पूछ लिया जाता है, बिहार का एग्जाम दीजिएगा तो पूछ लिया जाएगा कि वर्तमान में बिहार के शिक्षा मंत्री कौन है, इस तरह से। तो वैसे भी आपके लिए ज़रूरी है। और आगे आप लोग एक और लिस्ट दिखाने वाले, वहाँ से ये क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर आपके क्षेत्र से कौन बने। आप ये भी जानना चाह रहे होंगे। श्री अशोक चौधरी भवन निर्माण विभाग, श्रवण कुमार ग्रामीण विकास और सुरेंद्र प्रसाद यादव सहकारिता विभाग, रामानंद यादव खान एवं भूतत्व विभाग, श्रीमती लेसी सिंह खाद्य उपभोक्ता संरक्षण, श्री मदन सहनी सामाजिक कल्याण विभाग और श्री कुमार सर्वजीत पर्यटन विभाग। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख रहे होंगे कि पहले बहुत सारे कॉमन नाम इसलिए आ रहे हैं कि जदयू से रिलेटेड जो भी यहाँ पर मंत्री बने हैं लगभग सब सेम ही है, कुछ ही का यहाँ पर बदलाव किया गया है। सिर्फ यहाँ पर बीजेपी के मंत्री की जगह पर अब आरजेडी के साथ जदयू का सरकार है तो आरजेडी का मंत्री यहाँ पर आ गया है, तो इसलिए आप लोगों को बहुत सारा कॉमन नाम देखने को मिल रहा होगा। इसके बाद यहाँ पर और देखिएगा मदन सहनी का हो गया। इसके बाद श्री ललित कुमार यादव लोक स्वास्थ्य अभियंत्रण विभाग और श्री संतोष कुमार सुमन पहले से सेम ही था, अनुसूचित जाति जनजाति कल्याण विभाग और श्री संजय कुमार झा जल संसाधन, दूसरा यहाँ पर सूचना एवं जनसंपर्क विभाग दिया गया है। और श्रीमती शीला कुमारी जदयू से है, पहले भी ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट ही मिला था, परिवहन विभाग सेम ही है। और श्री समीर कुमार महासेठ, तो यहाँ पर उद्योग विभाग दिया गया है समीर कुमार महासेठ को, ये मधुबनी के रहने वाले हैं। और श्री चंद्रशेखर, तो अब यहाँ पर शिक्षा मंत्री से रिलेटेड देख लीजिए। आप लोग यहाँ पर जो भी टीचर से रिलेटेड स्टूडेंट है तो यही जानना चाह रहे होंगे कि शिक्षा मंत्री कौन बने, क्योंकि टीचर से संबंधित चाहे हो और जो भी भर्ती करना तो ये शिक्षा मंत्री की ओर से ही निर्णय लिया जाता है। तो श्री चंद्रशेखर जी बने हैं और ये आप लोग जानना चाह रहे होंगे कहाँ से पढ़े, तो दिल्ली विश्वविद्यालय से पढ़े हैं, यानी पढ़े लिखे को बनाया गया। ये नहीं है कि कम पढ़े लिखे को शिक्षा मंत्री बनाया गया है, बिल्कुल पढ़े लिखे लोग हैं और आप बिल्कुल पॉजिटिव सोचिए, शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा काम किया जाएगा। तो ये शिक्षा मंत्री हो गया और आरजेडी कोटा से मंत्री बने हैं। इसके बाद हो गया श्री सुमित कुमार सिंह विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी विभाग सेम ही है। श्री सुनील कुमार मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग, श्रीमती अनित्या देवी पिछड़ा एवं अत्यंत पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग। अब यहाँ पर तेईस हो गया, टोटल तैंतीस मंत्री बने हैं। तो श्री जितेंद्र कुमार राय कला एवं संस्कृति युवा डिपार्टमेंट मिला है, श्री जयंत राज लघु जल संसाधन विभाग और श्री सुधाकर सिंह कृषि विभाग, श्री मोहम्मद जमा खान अल्पसंख्यक कल्याण विभाग, श्री मुरारी प्रसाद गौतम पंचायती राज, श्री कार्तिक कुमार विधि। यहाँ पर बहुत सारा आपको नया नाम देखने को मिल रहा होगा। और इसके बाद है श्री शमीम अहमद गन्ना उद्योग, श्री शाहनवाज आपदा प्रबंधन, श्री सुमेंद्र श्री सुरेंद्र राम श्रम संसाधन और श्री मोहम्मद इजराइल मंसूरी सूचना प्रौद्योगिकी। तो इस तरह से टोटल तैंतीस देख ली, इसमें से एक नीतीश कुमार जी को हटा करके टोटल यहाँ पर आप देखिएगा तो बत्तीस हो गया और एक अगर आप डिप्टी सीएम को हटा दीजिएगा टोटल इकतीस नए मंत्री यहाँ पर बने हैं। तो इस तरह से देख लीजिए सभी का नाम आप। अब चलिए यहाँ से देख लीजिए आपके क्षेत्र से कौन-कौन मंत्री बने हैं। तो यहाँ पर पिक्चर के साथ देख सकते हैं। और यहाँ पर तेजस्वी यादव जी, तेज प्रताप यादव जी हो गया, मोहम्मद शाहनवाज शाहनवाज और समीर महासेठ, सभी का नाम यहाँ से देख लीजिए। यहाँ पर आप देखिएगा तो क्षेत्र का नाम दिया हुआ है और कहाँ से विधायक है, किस पार्टी से है, तो यहाँ पर सभी आरजेडी का ही नाम है। यहाँ पर चंद्रशेखर जी का देखिएगा तो आरजेडी से है, मधेपुरा से विधायक है, शिक्षा मंत्री बनाए गए हैं। इसके बाद यहाँ पर देखिएगा नीतीश के मंत्रिमंडल में कांग्रेस हमसे मंत्री, तो यहाँ पर देखिएगा कांग्रेस से दो बनाए गए हैं मंत्री और एक एमएलसी यहाँ पर संतोष कुमार सुमन, ये जीतन राम मांझी जी का बेटा है, तो यहाँ पर हो गया इस तरह से। और इसके बाद यहाँ पर हो गया नीतीश के मंत्रिमंडल में जदयू कोटे से मंत्री, तो यहाँ पर जदयू से रिलेटेड देख लीजिए, विजय कुमार चौधरी जी पहले शिक्षा मंत्री थे, अब यहाँ पर जो बनाया गया है दूसरा डिपार्टमेंट दिया गया है। अब दोस्तों यहाँ पर सीएम नीतीश कुमार जी का चलिए लाइव वीडियो देख लीजिए। सीएम नीतीश कुमार जी की ओर से क्या कुछ कहा गया है भर्ती को लेकर।
कि पूरा का पूरा प्रयास हम लोग करेंगे और युवाओं को नौकरी और रोजगार के लिए सब कुछ करेंगे। हम लोग बड़ी संख्या में देंगे। अरे नौकरी वाला भी जो बात है, हम लोग अब एक साथ हैं, हम लोगों का कंसेप्ट है कि भाई हम लोग कम से कम उसको तो 10 लाख तक कर दें, लेकिन हम तो यही कहेंगे कि हम करेंगे बच्चे बच्चियों के नौकरी के लिए भी और उसके अलावे हर तरह से आप समझिए उसके रोजगार के लिए। नौकरी और रोजगार दोनों का इंतजाम इतना करवाएँगे सरकारी और सरकार के बाहर भी, हर तरह से इतना ज्यादा काम बढ़ना चाहिए कि ये हो जाएगा। तो हम लोगों का मन तो है कि भाई इसको तो हम लोग 20 लाख तक पहुंचाएँ। इसके लिए पूरे तौर पर हम लोग हर जगह इन सब चीजों को काम करेंगे ताकि ये सब काम में आप समझ लीजिए कितना ज्यादा होगा। और आप जान रहे हैं हम लोग तो जल जीवन हरियाली अभियान चला रहे हैं। सारे पार्टी के लोगों को बैठ करके 2019 में मीटिंग हुई और उसी समय हम लोगों ने उसका नामकरण किया जल डैश जीवन डैश हरियाली अभियान, यानी कि जल संरक्षित है और।
जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने लाइव सुना, सीएम नीतीश कुमार जी की ओर से ऐतिहासिक ऐलान किया गया, 10 लाख सरकारी नौकरी देंगे और कुल मिलाकर 20 लाख रोजगार देंगे। तो अब सरकार की पहली प्राथमिकता में सरकारी नौकरी है, तो इसलिए बम्पर पदों पर भर्ती दी जाएगी। अब बात करते हैं दोस्तों किस विभाग से कितने पदों पर भर्ती आएगी। साथ ही दोस्तों उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जी का भी आप, आप ट्वीट देख सकते हैं। और 2020 विधानसभा चुनाव में तेजस्वी यादव जी की ओर से ये घोषणा किया गया था कि मेरी सरकार बनेगी तो 10 लाख नौकरी देंगे। तो यहाँ पर सीएम नीतीश कुमार जी की ओर से पंद्रह अगस्त के शुभ अवसर पर यह घोषणा किया गया कि दस लाख यहाँ पर नौकरी देंगे और यहाँ पर सारा कुछ आप ट्वीट में, कल के ट्वीट में देख सकते हैं और नीतीश कुमार जी का भी आप लाइव वीडियो सुन लिए। अब दोस्तों अभी वर्तमान ये है कि यहाँ पर मंत्रिमंडल का भी गठन हो गया है, सभी विभागों से संबंधित नए मंत्री बन गए हैं और शपथ भी अपने पद का ले लिए हैं। तो यानी यहाँ पर बम्पर पदों पर भर्ती आ रही है। तो सबसे अधिक भर्ती किस विभाग से संबंधित आएगी? तो सबसे अधिक भर्ती दोस्तों शिक्षा विभाग से संबंधित आएगी। फिलहाल जो खाली टीचर का पोस्ट है दो लाख, इस पर तुरंत यहाँ पर भर्ती दी जाएगी। और शिक्षा मंत्री भी अच्छे लोगों को बनाया गया है, पढ़े लिखे को बनाया गया है, बहुत ही अच्छे व्यक्ति है, चंद्रशेखर जी को बनाया गया और दिल्ली विश्वविद्यालय से पढ़े हैं। और दूसरी बात, यहाँ पर पुलिस से संबंधित आप लोगों को भर्ती देखने को मिलेगा। पुलिस में यहाँ पर कांस्टेबल, दरोगा, ये सब भर्ती और अब हर साल आप लोगों को रेगुलर रूप से भर्ती देखने को मिलेगा। और नीतीश कुमार जी अपने पास रखे और स्वास्थ्य विभाग तेजस्वी यादव जी के पास है, तो स्वास्थ्य विभाग से संबंधित भी बम्पर पदों पर भर्ती आएगी। बिहार एसएससी आयोग के माध्यम से, बीपीएससी आयोग के माध्यम से और बिहार बीपीएसएससी आयोग के माध्यम से भर्ती आएगी। तो इसलिए आप लोग अच्छे तरीके से तैयारी कीजिए। अगर आप सभी चैनल पर नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करके जुड़ जाइए।